ये कहानी इसी सदी की है एक गर्द जंगल में एक आम का पेड़ था उस जंगल के पास ही एक छोटा सा गाउं था उस गाउं का एक छोटा सा लड़का रामू उस जंगल में जाकर उस आम के पेड़ के पास खेलता रहता था वो उस पेड़ पर चड़ता आम खाता और बाद में आराम से उस पेड़ के नीचे एक नींद की जपकी लेता रामू को पेड़ के साथ खेलना अच्छा लगता तो उस आम के पेड़ को भी खुशी होती अब रामू रोज उस पेड़ के साथ नहीं खेलने लगा एक दिन की बात है रामू चलते चलते उस पेड़ के पास गया वो बहुत दुखी था चलो रामू बेटा, मेरे साथ खेलो आम के पेड़ ने कहा मैं अब बच्चा नहीं रहा, जो तुम्हारे साथ खेलू अब मैं पेड़ के साथ नहीं खेलता रामू ने जवाब दिया मुझे अब खिलो ने चाहिए और खिलो ने खरीदने के लिए पैसो की जरूरत है रामू आगे बोला माफ करो बेटा, पर मेरे पास पैसे नहीं है परन्तु तुम आम तोड़ सकते हो और उसे बाजार में जाकर बेचकर पैसे कमा सकते हो रामू ये सुनते ही खुश हो गया उसने आम तोड़े उसे जमा किया और खुशी खुशी वहां से चला गया लेकिन बहुत दिनों तक रामू वापस उस आम के पेड़ के पास नहीं आया बेचारा आम का पेड़ बहुत दुखी हो गया कुछ सालों बाद रामू अब आदमी बन गया था फिर से उस आम के पेड़ की पास वो आया आम का पेड़ खुश हुआ और बुला रामू बेटा चलो आओ और मेरे साथ खेलो मुझे तुम्हारे साथ खेलने का टाइम नहीं है और वैसे भी अब मैं बड़ा हो गया हूँ मुझे अब मेरे परिवार के लिए काम करना है हमें एक घर चाहिए क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो रामू ने पूछा मुझे माफ कर दो बेटा पर मेरे पास तुमको देने के लिए घर नहीं है परन्तु तुम मेरी शाखाए तोड़ कर तुम्हारा घर बना सकते हो ऐसा सुनते ही रामू ने आम के पेड़ की सभी शाखाए तोड़ दी और उन्हें साथ में लेकर वहां से खुशी खुशी चला गया शाखाए तूटने के बावजूद आम का पेड़ खुश था परन्तु रामू उसके बाद नहीं आया और पेड़ बिचारा बहुत दुखी हुआ कुछ सालों बाद गर्मियों के दिन में रामू फिर से उस पेड़ के पास आया पेड़ बहुत खुश हुआ तुम मुझे बोट दे सकते हो रामू ने पुछा इस पर पेड़ बोला मेरे तना का इस्तिमाल करो और बोट बनाओ फिर तुम नौकायन को जाके खुश रह सकते हो फिर क्या था रामू ने उस पेड़ का तना भी काट लिया और उससे एक बोट बनाई और नौकायन को चला गया फिर बहुत सालों तक वहाँ वापस नहीं आया ऐसे ही कुछ साल बीद गए आखिर एक दिन रामू वापस आया रामू को देखकर पेड़ बोला मुझे माफ करना बिटा परन्तु तुम्हें देने के लिए अब मेरे पास कुछ नहीं बचा है आम तो कभी के खत्म हो गए रामू बोला कोई बात नहीं अब मेरे दांद भी तो नहीं है आम खाने के लिए पेड बोला तुम्हें खेनने के लिए अब शाखाएं भी नहीं है मेरे पास सच मुझ कुछ नहीं बचा है तुम्हें देने के लिए, बस ये मरने वाली जड़ी है मेरे पास। और आम का पेड रोने लगा, अब मुझे किसी भी चीज की जरूरत नहीं है, अब मैं ठग गया हूँ, बस आराम करना चाहता हूँ। रामु बोला, पेड बोला, तो फिर तो अच्छा है, पेड की जड़े आराम के लिए सबसे अच्छी जगे होती हैं। आओ, मेरे पास बेठो और आराम करो। रामु नीचे बेठा, आम का पेड खुश हुआ और वो रोने लगा। दोस्तों, ये कहानी हमारे दिल को छू लेती है, कि कैसे एक पेड हमारे जीवन में बस जीवन भर देते ही रहता है। और इंसान उस बात की कद्र तक नहीं करता। पेड हमें च्छाओ और फल देते हैं, लकडियां देते हैं, पर हम इंसान उन्हें बे रहमी से हमारे फाइदे के लिए काटते हैं और वापस कुछ नहीं देते। दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि आप नया पेड नहीं लगा सकते, तो कम से कम उन्हें काटो मत। धन्यबाद।